हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? तो स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक अपना। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है हमारा RANKING एंड SITTING ARRANGEMENT का। आज हम टाइप फोर डिस्कस करेंगे। देखो, इससे पहले हमने टाइप थ्री डिस्कस किया था, जिसमें मैंने आपको क्या बताया था कि दो व्यक्ति, दो पर्सन के बीच के जो पर्सन है वो आपको निकालने होते थे। इस वाले टाइप में आपको बीच वाले जो पर्सन यानी इन बिटवीन जो पर्सन होंगे वो आपको गिवन होंगे, है ना, और उनकी पोजीशन आपको क्या है क्वेश्चन में दे रखी होगी, जो भी आपके पर्सन है, है ना, जिनके बीच में वो और, और पर्सन बैठ रखे होंगे, तो आपको इन बिटवीन भी गिवन होगा और वो पर्सन के लेफ्ट राइट से जो भी है वो पोजीशन गिवन होगी। आपको आज की जो टॉपिक है उसमें आपको क्या निकालना होगा कि टोटल नंबर ऑफ स्ट्रेंथ कितनी है रो या कॉलम में, या जिस तरह से भी वो बैठ रखे हैं, ठीक है। तो आइए इसे समझते हैं। पहला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, in a row Rita is fifteen from the left, है ना। एक डायग्राम बना लेते हैं, रफ डायग्राम, ताकि अंडरस्टैंडिंग थोड़ा क्लियर हो जाए। तो ये एक रफ डायग्राम है, ये लेफ्ट होता है, ये राइट होता है, ठीक है। बोल रहे हैं कि in a row Rita is fifteen from the left. अब इस कॉन्सेप्ट को जानने से पहले मैं आपको जरा एक बात बता दूं कि हमने पिछली क्लास में क्या जाना था, ओवरलैपिंग का जो कॉन्सेप्ट जाना था, है ना, जिसमें मैंने क्या कहा था, जब अगर हमारे जो लेफ्ट राइट से पोजीशन गिवन है किसी भी दो पर्सन की, उनको ऐड करने के बाद जो टोटल आता है उसका वो total, total number of student जो गिवन होते हैं उससे ज़्यादा आता है, तो हमारा ओवरलैपिंग होती है। ये हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था। तो वहाँ पे जो ओवरलैपिंग का जो कॉन्सेप्ट है उसमें क्या हो रहा है कि मिनिमम, मिनिमम, अ, पर्सन आ रहे हैं, है ना। और जब हमने देखा कि जब ओवरलैपिंग नहीं कर रहा होता तो मैक्सिमम पर्सन आते हैं रो में, यानी मिनिमम का कॉन्सेप्ट कब आता है, जबकि ओवरलैपिंग होती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको क्वेश्चन में क्या गिवन होगा, मिनिमम गिवन होगा। अगर मिनिमम नहीं गिवन होगा तो आप मैक्सिमम लेके चलोगे, ठीक है। यानी ओवरलैपिंग का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे आएगा। इसको समझने के लिए इस क्वेश्चन को हम देखते हैं। देखो जरा, in a row Rita is fifteen from the left, है ना। इस रो में, अ, रीता क्या है, कौन सी पोजीशन है, फिफ्टीन फ्रॉम द लेफ्ट है, और Madhu is eighteen from the right, है ना। और four girls between Madhu and Rita है, तो how many girls, total girls in the row minimum. अब यहाँ पे आपको एक वर्ड दिख रहा होगा मिनिमम। मिनिमम का मतलब क्या समझ आ रहा है कि यहाँ पे ओवरलैपिंग हो रही है, है ना। जैसे आपने वर्ड देखा मिनिमम, आपके दिमाग में क्या आना चाहिए कि जो पर्सन बैठ रखे हैं उनके आपस में क्या हो रही है, ओवरलैपिंग हो रही है। यानी यहाँ पे मिनिमम तभी तो हो पाएगा जब ओवरलैपिंग होगी, है ना। तो यहाँ पे इस तरह से बनाओगे आप diagram, in a row Rita is fifteen from the left, तो आप यहाँ पे बना लो फिफ्टींथ पोजीशन, ठीक है, और यहाँ पे आपका हो गया रीता, ठीक है, तो रीता हो गया लेफ्ट से फिफ्टीन पोजीशन में, ठीक है। अब मैंने बताया था कि ओवरलैपिंग में किस तरह से बनाते हैं। Madhu is 18 from the right. अब मधु है यहाँ पे 18 नहीं बना के आप क्या करोगे, ओवरलैपिंग करोगे और यहाँ पे बोल दोगे कि 18 पोजीशन यहाँ पे राइट से, और यहाँ पे कौन बैठ रखी है, मधु बैठ रखी है। क्लियर है, है ना। ये वाली पोजीशन यहाँ से राइट से एटीन पोजीशन में आपका, आपकी मधु बैठ रखी है और लेफ्ट से फिफ्टीन पोजीशन में रीता बैठ रखी है। तो इस तरह से ओवरलैपिंग हो गया ना, यानी ये पोर्शन क्या हो रहा है, दो बारी रिपीट हो रहा है, यहाँ से भी और यहाँ से भी। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। चलो, तो ये ओवरलैपिंग वाला कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया आपको। जब भी मिनिमम गिवन होगा हमें ओवरलैपिंग ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब देखो क्या करना है, if there are four girls between Madhu and Rita. अब हमें क्या गिवन है कि मधु और रीता के बीच में कितने, अ, कितनी लड़कियां हैं, चार लड़कियां हैं, है ना। तो इनके बीच में कितनी लड़कियां हैं, चार लड़कियां हैं, चार लड़कियां हैं, ठीक है। और हमें क्या बताना है कि टोटल, टोटल गर्ल्स बताना है, टोटल गर्ल्स बताना है आपको कि इस रो में कितनी गर्ल्स बैठ रखी हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। तो अब देखो इसका पता कैसे लगाएंगे। तो इतनी चीज़ आप समझो जरा यहाँ पे कि <clears throat> total का पता कैसे लगाएंगे। देखो यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला क्या आ रहा है, दोनों में ही क्या कर रहा है, दो दो बारी आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, दो बारी रिपीट हो रहा है कि ये वो ये वाला पोर्शन है ना। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, जो भी हमें पोजीशन गिवन है, जो भी हमें पोजीशन इन दोनों की गिवन है, सबसे पहले क्या करोगे, उन दोनों को ऐड करो आप, ठीक है, उन दोनों को ऐड करो। तो उन दोनों को जब ऐड करेंगे, ये वाली पोजीशन है ना, ये वाली पोजीशन और ये वाली पोजीशन, तो क्या आ जाएगा, ये वाला पार्ट जो होगा आपका, ये क्या हो जाएगा, दो बार ही रिपीट हो जाएगा, है ना। तो एक बार ही उसको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, है ना। ये जितने बंदे मधु और रीता के बीच में जितनी गर्ल्स बैठी हुई है वो माइनस करनी पड़ेगी। और दूसरा क्या है कि मधु और रीता ये भी दोनों क्या कर रहे हैं, दो बारी आ जाएंगे, यानी दो बार रिपीट हो जाएंगे, है ना। क्योंकि हमें टोटल निकालना है तो इन दोनों को भी एक्सक्लूड करना पड़ेगा इसमें से। एक्सक्लूड करने का मतलब यह है कि इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, प्लस टू करना पड़ेगा, ठीक है। यानी जो भी हमारा इन दोनों का टोटल आएगा उसमें से एक तो ये चार वाला पोर्शन हटेगा और जो इंडिविजुअल मधु और रीता है वो भी इससे क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब कैलकुलेट करो तो आपका वो आंसर आ जाएगा। देखो फाइव एट प्लस फाइव कितना हुआ, eight nine ten eleven twelve thirteen, ये हो गया थर्टी थ्री। थर्टी थ्री में से माइनस करो सिक्स को तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व ट्वेंटी सेवन, ठीक है। यानी इसमें इस रो में कितने नंबर ऑफ गर्ल्स हैं, ट्वेंटी सेवन गर्ल्स हैं। कितनी गर्ल्स हैं, ट्वेंटी सेवन गर्ल्स हैं। तो आगे समझ में, तो इस तरह से आपको ये सॉल्व करने होते हैं क्वेश्चंस। एक और क्वेश्चन लेते हैं ताकि इस कॉन्सेप्ट को हम और अच्छे से समझ पाएँ, ठीक है।
देखो बच्चों अगला क्वेश्चन है हमारा, in a class Deepak is 29 from the top, यानी टॉप से अगर देखा जाए तो एक डायग्राम बनाते हैं इसका रफ, ये है आपका टॉप से बॉटम, ये आपका टॉप हो गया और ये आपका क्या हो गया, बॉटम हो गया, ठीक है। क्या बोल रहे हैं कि एक क्लास है जिसमें दीपक 29 फ्रॉम द टॉप है, है ना, यानी 29 पोजीशन वो टॉप से आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक और वर्ड दिख रहा होगा, यहाँ पे भी मिनिमम लिखा हुआ है, यहाँ पे भी ओवरलैपिंग हो रही है, है ना। तो हम क्या करेंगे, टॉप से दीपक की पोजीशन कुछ यहाँ पे ले लेते हैं कि टॉप से वो कौन सी पोजीशन में आ रहा है, ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन में आ रहा है। यहाँ पे कौन आ रहा है, दीपक आ रहा है, ठीक है। ये दीपक हो गया ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन में, ठीक है, टॉप से ट्वेंटी नाइन पोजीशन में दीपक है, ठीक है। फिर बोल रहे हैं Rana is eighteen from the bottom, और जो राना है, है ना, जो राना है वो एटीन फ्रॉम द बॉटम है। यहाँ से अगर मैं 18 यहाँ पे लिखूँ, एटीन पोजीशन, तो यहाँ पे कौन है, राना, ठीक है। 18 पोजीशन में बॉटम से कौन है आपका, राना है, ठीक है। If there are 6 boys between Deepak and Rana, तो यहाँ पे आपको दीपक और राना के बीच में दे रखा है कि कितने ब-, बच्चे हैं, 6 बॉयज़ हैं, 6 लड़के हैं, ठीक है, 6 लड़के हैं आपके, अ, दीपक और राना के बीच में। The then how many student in the class minimum, तो आपको मिनिमम बच्चे बताने कि इस क्लास में कितने होंगे, ठीक है। तो देखो जरा इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। अभी बताया था मैंने आपको कि हमें क्या गिवन है, हमें दे रखा है कि दीपक और राना के बीच में कितने बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं। इनकी इंडिविजुअल, अ, रैंक कह लो या पोजीशन कह लो, हमें टॉप से दी गई है और दीपक की हमें बॉटम से दी गई है। तो हमें कैसे निकालोगे टोटल बॉयज़, तो मैंने क्या बताया था आपको, जो भी इंडिविजुअल रैंक है इनको जोड़ लो पहले, इन्हें जोड़ लिया है ना। यहाँ से बॉटम से दीपक 18 में था और टॉप से आपका राना कितनी पोजीशन में था, 29। इनमें से आपको क्या करना है, जो 6 हैं, क्योंकि ये दो बारी रिपीट हो जाएगा, है ना, क्योंकि ओवरलैप हो रहा है तो दो बारी रिपीट हो रहा है ना, तो 6 यहाँ पे एक आप क्या लो माइनस कर दोगे इससे, और दूसरी चीज़ ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, माइनस हो जाएंगे, ठीक है। तो 2 इसमें और ऐड करो, ठीक है। तो अब निकालो जरा इसमें कितना आ जाएगा, देखो अब 18 प्लस 29 करो जरा कितना होता है, ये होगा आपका 47, है ना। 47 में से 8 गया कितना होगा, 39 हो जाएगा, ठीक है। यानी इस रो में, यानी इस कॉलम में कह सकते हैं, टॉप या बॉटम पोजीशन में कितने बच्चे इस लाइन में खड़े हैं, तो आपका आंसर होगा थर्टी नाइन। तो थर्टी नाइन इसका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया, यानी मिनिमम थर्टी नाइन बच्चे इस क्लास में मौजूद हैं। ठीक है, अगर यहीं पे मिनिमम के जगह क्या हो जाता है, मैक्सिमम हो जाता क्वेश्चन में। अभी तो ये मिनिमम का क्वेश्चन था, है ना, इसी से समझ लेंगे जरा। मैक्सिमम, मैक्सिमम होता है यहाँ पे, अगर, अगर क्वेश्चन में यहाँ पे मिनिमम के जगह क्या होता, मैक्सिमम गिवन होता, तब हम किस तरह से इसे सॉल्व करते हैं, तब हम किस तरह से सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, इसको भी समझ लेते हैं। ठीक है, अब देखो जरा, फिर से मैं दोबारा डायग्राम बना रहा हूँ इसी का। अब इस बारी जो कंडीशन क्या चेंज हुई हमारी, इस बारी हमें मैक्सिमम निक-, मैक्सिमम निकालने की कितने बच्चे इस क्लास में हो सकते हैं। पिछले वाले जो हमने केस देखा था उसमें हमने क्या निकाला था कि कितने मिनिमम बच्चे क्लास में होंगे। ठीक है, अब हम मैक्सिमम का देखते हैं, तो डायग्राम देखते हैं। देखो ये टॉप पोजीशन होगी है और ये आपकी बॉटम होगी है। ठीक है, अब देखो जरा, in a class Deepak is twenty nine from the top, है ना। अब दे रहा है, क्या दे रहा है, क्या गिवन है कि जो 29 पोजीशन में ऊपर से, ये 29 पोजीशन ले लो आप, और यहाँ पे कौन है आपका, दीपक है। ठीक है, टॉप से 29 पोजीशन में। ठीक है, और इस बारी हमने क्या देखा कि मैक्सिमम दिया है, यानी ओवरलैपिंग नहीं होगी यहाँ पे। ठीक है, चलो अब देखो जरा, Rana is 18 from the bottom और यहाँ पे एटीन्थ हो गया। ठीक है, और ये कौन है, राणा, राणा हो गया एटीन फ्रॉम द बॉटम. आ गया इतनी बात समझ में। If there are six boys between Deepak and Rana, और दीपक और राणा के बीच में कितने लड़के हैं, छः लड़के हैं। ठीक है, छः लड़के हैं। तो how many student in the class maximum, तो आपको बताना है कि कितने स्टूडेंट होंगे क्लास में मैक्सिमम, यानी टोटल स्टूडेंट्स आपको निकालना है। ठीक है, अब यहाँ पे किस तरह से निकालेंगे, देखो कॉन्सेप्ट पकड़ो सिर्फ, आपको अपना आप समझ आ जाएगा सब कुछ। देखो जरा, अब इतना पता है आपको कि टॉप से 29 पोजीशन में दीपक है, यानी इससे पहले 28 बच्चे होंगे, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से बॉटम से राणा की पोजीशन है 18, यानी इससे पहले कितने होंगे, 17 होंगे। ठीक है, होंगे, और इनके बीच में कितने, छः लड़के। ठीक है, अब देखो इनको कि-, कैसे निकालोगे, तो ऊपर से 29 है, 29 है, और नीचे से 18 है। ठीक है, इतना तो हमने पोर्शन कवर कर लिया है ना, और बचे कितने हैं बीच में, छः बच्चे बच्चे हैं, तो प्लस क्या कर दोगे, सिक्स कर दोगे यहाँ पे। ठीक है, प्लस कर दो इसमें सिक्स, है ना, क्योंकि बीच में कितने, छः बच्चे हैं। ठीक है, तो इसी से आपका क्या और निकल जाएगा, आंसर निकल जाएगा। तो देखो जरा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा eight two sixteen seventeen, two two four forty seven plus six कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह तेरह, 53, ठीक है। तो इस बार ये आंसर क्या निकला हमारा 53, यानी इस क्लास में कितने बच्चे होंगे आपके 53 होंगे। आगे समझ में? तो ओवरलैपिंग वाला कॉन्सेप्ट भी समझ लिया आपने, और जब ओवरलैपिंग नहीं होता तो किस तरह से हम क्वेश्चन को फाइंड आउट करते हैं वो भी हमने इस वीडियो में समझा। तो इसी के साथ ये टाइप हमारा 4 क्या होता है, कंप्लीट होता है। इसमें आपको इसी टाइप के आपको क्वेश्चन दिखाई देंगे। अब जो नेक्स्ट टाइप होगा वो हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए have a nice day, bye.